हेलो फ्रेंड्स, सभी के घरों में बहुत तरह का स्टफ़ पराठा बनता है, आपके घरों में भी बनता होगा। लेकिन क्या कभी आपने धनिया पत्ती का पराठा खाया है? नहीं खाया है ना? यदि खाया भी होगा तो कोई बात नहीं, आज मैं स्टफ्ड धनिया पत्ती का पराठा बनाने जा रही हूँ, जिसका टेस्ट लाजवाब औसम रहता है, सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आता है। और यदि एक ही तरह का पराठा खा के बोर हो गए हैं तो आप इस पराठे को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस पराठे को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा गेहूँ का आटा। तो आज मैं दो कप गेहूँ का आटा ली हूँ, तो इसमें डाल देते हैं नमक और थोड़ा सा डाल देंगे दो चम्मच के करीब तेल। तेल डालने से पराठा खस्ता बनता है, इसीलिए डाल रहे हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे आटा के अंदर। अब आटा में सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। जैसे हम लोग नॉर्मल पराठा का आटा लगाते हैं बस वैसे ही लगाना है। अब एकदम सॉफ्ट आटा लग के रेडी हो गया है तो थोड़ा सा हमने सख्त ही लगाया है। अब रेस्ट के लिए छोड़ देंगे कि आटा सेट हो जाए दस मिनट के लिए। तो आज हम यहाँ पे बना रहे हैं धनिया पत्ती का पराठा। तो उसके लिए क्या करेंगे, ढेर सारा कटा हुआ धनिया पत्ती लेंगे, एकदम बहुत सारा लेना है, करीबन आधा कटोरी। अब इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज आधा कटोरी, ये करीब एक प्याज हमने काटा है। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने स्वाद के अनुसार। साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच काला नमक। काला नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसीलिए डाल रहे हैं। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आप चाहें तो हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच चाट मसाला पाउडर, साथ में ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। ये डालना पूरी तरह ऑप्शनल है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। जीरा पाउडर ज़्यादा डालना है, उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स भी डालना पूरी तरह ऑप्शनल है। और आधा चम्मच ऑरिगेनो। यदि आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो दो तीन कली लहसुन को ग्रेट करके डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं स्टफिंग कितना ज़ोरदार बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, एकदम सिंपल सा है लेकिन इसका कोई मुकाबला नहीं है। जब पराठे के अंदर स्टफ्ड करेंगे और जब ये सिकता है तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है धनिया पत्ती की। तो देखिए अब स्टफिंग ये बन के रेडी हो गया। तो आटा भी पूरी अच्छी तरह से सेट हो चुका है और स्टफिंग भी रेडी है। तो पराठा बना लेते हैं। पराठा बनाने के लिए क्या करना है, एक मीडियम साइज़ का लोई लेना है। जितने बड़े साइज़ का आप अपने घर में पराठा बनाते हो उतने बड़े साइज़ का लोई लेना। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और सूखा आटा लगा के बेलेंगे। सूखा आटा लगाने से क्या होता है कि चकला और बेलन में चिपकता नहीं है, आसानी से बेला जाता है, इसीलिए बेल रहे हैं। अब बड़े साइज़ का थोड़ा बेल लेना है। अब देखिए जितना पतला हो सका हमने एकदम पूरा पतले में बेल लिया है। जितना जैसे हम लोग फलका बनाते हैं उतना पतला मैं बेल ली हूँ, क्योंकि हमारे घर में एकदम पतला पराठा चलता है। तो अब अच्छी तरह से ये स्टफिंग को इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें एक उबला आलू ग्रेटर से ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उसका भी। तो देखिए पूरी अच्छी तरह से हमने चारों साइड स्टफिंग को फैला दिया है। अब फोल्ड करेंगे तो फोल्ड किस तरह से करना है, पहले इस तरह से एक साइड फोल्ड करेंगे, दूसरी साइड फिर से फोल्ड कर देंगे और हल्का हल्का हाथ से प्रेस कर देंगे। तो देखिए एकदम चौकोन आकार का पराठा आज बना रही हूँ मैं कि बच्चों को भी पसंद आता है बहुत ज़्यादा, थोड़ा सा इस तरह रहता है ना तो। और सिंपल आप गोल बनाएंगे ना तो बच्चों को कम पसंद आता है। तो देखिए अभी आप इसी तरह से भी सेक सकते हैं या फिर हल्का एक बार बेलन चला दें। बेलन चलाने से क्या होता है कि मसाला जो है ना पूरी अच्छी तरह से चारों साइड फैल जाता है और हल्का सा पतला भी हो जाता है। तो जितना पतला हो सके उतना पतला बना लें। मेरे को लग रहा था नीचे चिपक चुका है लेकिन नहीं चिपका है। तो देखिए अब इसी तरह से बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे। तो अब नॉर्मल तरीके से पराठा सेकना है। जैसे हम लोग पराठा सेकते हैं ना, तवा गरम करते हैं और पराठे बेला हुआ पराठा को डाल देते हैं, बस वैसे ही सेकना है। डाल के गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम में पहले स्टार्टिंग में सेकने के लिए छोड़ देंगे। अब देखिए मीडियम फ्लेम में हमने छोड़ दिया था, सिक चुका है, पलट लेते हैं। अब दोनों साइड हल्का हल्का सिक चुका है तो क्या करेंगे, अब थोड़ा थोड़ा घी डाल देंगे। पराठा का तो असली मज़ा है घी से सेकने में। यदि घी से सेकेंगे तो अच्छी खुशबू आती है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए दोनों में बहुत ज़्यादा भी घी नहीं डाल रही हूँ, ऐसा मत सोचिएगा कि एकदम पूरा भर के, आधा आधा चम्मच डालेंगे बहुत हो जाता है। तो बस दूसरी साइड भी थोड़ा थोड़ा घी डाल देंगे और अच्छी तरह से सेक लेंगे। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप तेल से सेकना चाहते हैं या फिर घी से। तो अब दोनों साइड ये पराठा सिक चुका है, एकदम क्रिस्पी हो गया है। हमने एकदम ना धीमा धीमा आंच में सेका है तो अंदर तक एकदम सिक गया है पूरा। तो निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो देखिए अब ये सारे पराठे बन के रेडी हो गए हैं। आज मैं यहाँ पे दही और केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। आप ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में केचप के साथ। अब मैं आपको एक पीस पराठा तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़ोरदार दिख रहा है पराठा। बस आप सिर्फ प्लेन अचार के साथ भी इसे खा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।